कुछ खबरें मैंने बिल्कुल तैयारी नहीं की है, मैंने सिर्फ खोल दिए संस्थान, मैं आपको दिखाता हूँ। नेट की भी सुविधा मेरे पास ज्यादा नहीं है। आप देखेंगे just like Israel now Iran publishes its own terrorist list intent to eliminate. अभी तीन दिन पहले इसराइल ने जो लिस्ट जारी की थी और बताया था कि वहां पर बड़े-बड़े आतंकवादी हैं, अब ईरान ने भी एक लिस्ट जारी कर दी है। उस लिस्ट को देखें आप आपकी स्क्रीन पर। सबसे पहले ऊपर नेतन्याहू, फिर ये डिफेंस मिनिस्टर है, फिर चीफ जनरल स्टाफ है हा-, हार्जी हालेवी, फिर ये तमाम उसके लोग हैं। ये उन्होंने बता दिया कि ये लिस्ट है, अब मारे जाएंगे, देखा जाएगा। चलिए खैर, दूसरा बयान देखिए, Israel is planning to attack Iran. Israel अब जब मैं वो हमला भी बताऊंगा, हालांकि दूसरे संस्थानों ने आपको बता दिया होगा, अच्छी बात है, लेकिन ईरान पर अब हमला करने की वो प्लानिंग कर रहा है, ये खबर बहुत बड़ा अखबार दे रहा है। इसराइल के ऑफिशियल ने बताया है कि they will soon launch a significant retaliation against Iran with target to likely include the Iranian oil industry. Iran की ऑयल इंडस्ट्री को इंक्लूड करके वो हमला करने जा रहा है। एयर डिस-, एयर डिफेंस सिस्टम पर, other strategic sites across Iran, तमाम उसकी जो इंपॉर्टेंट साइट्स हो सकती हैं उस पर वो हराम, हमला कर रहा है। If Iran decided to respond they will target the Iranian nuclear sites. H ये दूसरी खबर देख लीजिए, ये कंप्लीटली कंडेम कर रहा है। ये इसराइल, ये यूके का प्राइम मिनिस्टर है जो भी बना है, Iran attacks on Israel this evening, वो अब आगे कंडेम कर रहे हैं। वहां बे-, बेकसूर लोग मार दिए, हजारों लाखों, मैं कह सकता हूं अपाहिज कर दिए उस जालिम ने, तब कोई फर्क नहीं पड़ा है। Chief of the general staff forces, इन्होंने कहा कि we target the Mossad base, Mossad की बेस पर तेल अवीव पर उन्होंने हमला किया, नेवातिम एयरबेस पर हमला किया, हेड जरीम बेस पर किया। आईडीएफ ने बताया कि rad area and gathering places of the Israeli tanks, और जहां इसराइल की टैंक्स की गैदरिंग थी उन पर हमला हुआ है। ये पुराना बंदा था, ये पुराना हमला कर रहा था, ये ग-, इसराइली प्राइम मिनिस्टर था, ये फु-, नेफ्ताली बेनेट। इसने कहा Israeli, Israel must act now to destroy Iran nuclear. Israel को अब ईरान का जो न्यूक्लियर प्लांट है उसको डिस्ट्रॉय कर देना चाहिए। आप देखें डिमोना न्यूक्लियर रिसर्च जो है facility Negev desert the southern Israel was also hit. रात को उन्होंने ईरान ने जो इसराइल की जो फैसिलिटीज है न्यूक्लियर रिसर्च की उसको भी तबाह बर्बाद कर दिया है। मोसाद का हेडक्वार्टर की खबर दे रहा है reporter, Mossad headquarter in Tel Aviv has been targeted in significant escalation. आपको एक वीडियो दिखाऊं, दी-, कैसे दिखा सकता हूं, फौरन यूट्यूब उसको वो कर देता है। One of the casualties tonight attack was the Palestinian who was accidentally hit by the intercepted ballistic missile. ये हमला हुआ है। ये वो आ गई हैं वाइस प्रेसिडेंट जो हैं अभी कमला हैरिस, उन्होंने कहा कि मैं इंश्योर कर रही हूँ इसराइल को कि उसको एबिलिटी डिफेंड करेगा वो अगेंस्ट ईरान के। एक साल से मुसलमानों को वहां मारा जा रहा है, तब आकर ये लोग नहीं आए सामने। ये एंटनी ब्लिंकन है, इनकी फॉरेन मीटिंग हुई और इन्होंने कहा कि हम इसराइल को सपोर्ट कर रहे हैं और वो जो इसराइल पर टेररिस्ट, टेररिस्ट अटैक हुआ है, मतलब ईरान ने अटैक किया है, ईरान टेररिस्ट मुल्क है क्या? तो घोषित कर दो ना, आपने उस पर वो तो लगाए हुए हैं।
लेबनान पर उन्होंने कहा attack, terrorist attack on Lebanon, Israeli support करता है इसराइल को जो लेबनान पर हमला किया है, लेकिन जो ईरान ने किया है उसको जो है वो कंडेम करता है। नेतन्याहू का बयान आया कि नेतन्याहू ने कहा कि iran missile attack फेल्ड, दुनिया भर की चीजें तबाह हो गई हैं और अब भी झूठ बोल रहा है ये महाझूठा कि ईरान का जो हमला वो फेल्ड है, क्योंकि इसने तमाम अपने संस्थानों को तो बंद कर दिया ताकि खबर ना दे पाए आपको। ईरान के जो ऑफिशियल्स हैं उनका बयान आया कि अगर यूनाइटेड स्टेट्स मदद करता है इसराइल की अटैक ईरान के, ईरान पर अटैक करने के लिए, we will bomb American bases in region. Region के अंदर जो अमेरिका की बेसेस हैं उस पर वो हमला करेंगे, ईरान ने साफ कहा। They are much less protected than Israel, वो ज्यादा प्रोटेक्टेड भी नहीं है अमेरिका की जो बेसेस हैं। ये नेवातिम एयरबेस की खबर बता रहा हूं, इसराइल ने रिसीव किया American bombs that are killing civilian in Gaza. अच्छा, Syria Yemen does not exist any more, I really wonder how many. चलिए इसको छोड़ दीजिए, दूसरी खबर देख लीजिए। पहला वीडियो है from military bases in Israel. ये आपको देख रहा है तबाही बर्बादी जो इसराइल की है। ये, ये वीडियो पहला वीडियो है जो मैं आपको स्क्रीनशॉट कई सारे ले लेता हूं, मैं आपको दिखा दूंगा, वीडियो नहीं दिखा पाऊंगा, सॉरी। Israel सेंट मैसेज, इसराइल ने मैसेज भेजा ईरान को अरब कंट्रीज के माध्यम से कि डायरेक्ट अटैक, जो, जो आपने डायरेक्ट अटैक किया है हमारी टेरिटरी पर, ये न्यूक्लियर साइट्स को आपको हमारी इंफ्रास्ट्रक्चर पर, but Iran decide to attack anyway, Wall Street. उसने कहा कि इसको रोका जाए, लेकिन ईरान ने कहा नहीं, अब रुका नहीं जाएगा। वॉल स्ट्रीट जर्नल की खबर मैं आपको दिखा रहा हूं। दूसरी खबर देख लीजिए, नई फुटेज आई है दोस्तों, ये रॉकेट्स मारे जा रहे हैं हर जिला नियर तेल अवीव, देख सकते हैं आप, ये ऊपर से मारा गया है और ये रॉकेट्स हैं। Celebration all over Iran this moment, Iran के अंदर सेलिब्रेशन है दोस्तों। New footage of the Iran missile hitting Tel Aviv airbase near airbase पर जो हमला हुआ, इसका भी आप वीडियो मैं माफी चाहूंगा दोस्तों, वीडियो नहीं दिखा पाता हूं, मेरा मन करता है यकीन मानिए आपको वीडियो दिखाने के लिए, कई बार मैं लिंक भी डाल देता हूं लेकिन नहीं दिखा पाता। ये व्हाइट हाउस से आ गया जॉन किर्बी का बयान और वो ईरान को थ्रेट कर रहा है, there will be severe consequences for this Iranian attack, we will work with the Israel. अरे तू तो कर ही रहा है इसराइल के साथ काम, कोई नया बात बताना। अब तो जंग होगी, जो, जो भी होगी एक ही झटके के अंदर नानी याद आ गई है। ये ईरान के प्रेसिडेंट मसूद पजेश्कियान आए, उन्होंने कहा Zionist regime aggression was decisively respond to. ये जॉर्डन का मुनाफिकाना रूप देखेंगे आप, ये उसी की शक्ल है। बताइए मुसलमानों के अंदर जब मुनाफिक पैदा होंगे तो क्या होगा। जॉर्डन ने कंफर्म किया कि intercepted several missile headed for Israel. उसने बहुत सारे मिसाइल जो हैं जो ईरान से मारे गए थे, जॉर्डन ने रास्ते में ही इंटरसेप्ट कर दिए। और खुलेआम कह रहा है कि अमेरिका को इजाजत भी रहा हूं, दे रहा हूं अपनी बेस। ईरान को करना यह चाहिए कि जॉर्डन पे सबसे पहले हमला करे। ये जो अरब के मुमालिक बैठे हुए हैं ना, इतने मोटे मोटे पेट करके हराम का खा रहे हैं, सबसे पहले इन पर हमला करें।
israel तो करेगा जो कर रहा है, इन पर करे। I don't understand why Iran is still tolerating this. वो कह रहा है कि अखबार कि मुझे समझ नहीं आ रहा कि ईरान जो है इसको टॉलरेट क्यों कर रहा है, जॉर्डन पे कर देना चाहिए, जो बात मैं आपसे कह रहा था। First close up footage ballistic impact on Israel, पहला। अरे आप देखेंगे इस फोटो को तो तबीयत खुश हो जाएगी, ऐसे जबरदस्त जबरदस्त अटैक किए हैं। ये अटैक एक बरस से गाजा के निहत्थे मुसलमान देख। दोस्तों ये israel का जो है वही है अधिकारी, ये कहता है we will strike hard tonight tonight throughout the Middle East. आज रात को israel बड़ा हमला करने वाला है थ्रू आउट मिडिल ईस्ट। ठीक है जनाब, ये खबरें तमाम हैं। अब वो पुरानी खबरें कल की आ रही हैं जो Iran also use the hypersonic missile, here is how it works unlike the others. ये ईरान वो मुल्क है जिसने रूस को जब अपने ड्रोन्स दिए, अपने मिसाइल्स दिए, तो पूरी दुनिया नेटो सहित अमेरिका सहित यूक्रेन के साथ जो खड़ी थी, रूस को झुका नहीं पाई। नो डाउट उसकी फाइनेंशियली हालत खराब है, लेकिन उसको एयर डिफेंस सिस्टम भी दे चुका है एस चार सौ इसराइल उस रूस, उसके पास ताकत है। हम शुरू से एक साल से यही कह रहे हैं कि आप israel पर चार बार हमला तो करके देखो, ये दुनिया परस्त लोग हैं, जमी दोज हो जाएंगे। लेकिन लाखों मुसलमान मर गए, भले वो हजारों की संख्या में आते हों। अमेरिका की रिपोर्ट के मुताबिक दो लाख से ज्यादा मर चुके हैं। ईरान की जो मिसाइल स्ट्रक है आईडीएफ ट्रूप्स कंसंट्रेशन नेटरेजिम, जो इसकी आईडीएफ इसराइल डिफेंस फोर्स का जो वो है, वहां पर भी हमला हुआ है, पंद्रह सौ बताई जाती है। ईरान के मिसाइल्स इंपैक्टिंग लोड एयरपोर्ट, दूसरे एयरपोर्ट, वहां पर भी हमला हुआ है। और इम्पैक्ट ये ऑल ओवर तेल अवीव पे जितनी भी मैं खबरें देखता जा रहा हूँ, मुझे खुश होने का मौका कम मिलता है दोस्तों। मैंने हमेशा आपके सामने बड़े भारी दिल से खबरें सुनाई हैं और इस वजह से आप जुड़े हुए भी हैं, क्योंकि आप जानते हैं कि ये चैनल जो मैं चलाता हूँ ये मैं अपनी मर्ज़ी के मुताबिक चलाता हूँ। इसके मुताबिक इसके पीछे कोई कमाई नहीं है, इसके पीछे सिर्फ इतना है कि अल्लाह ताला राज़ी हो जाएँ और कल क़यामत के रोज़ जब आप और हम खड़े हों तो हम कह देंगे खड़े होकर अल्लाह के सामने कि अल्लाह जिस लायक थे बोल गए, ऐसे माहौल में बोले हैं जब सरकारें भी और तमाम पार्टियां भी। मुझे कई अधिकारियों के फ़ोन आए पिछले दिनों, धमकाया गया। मैंने कहा आपकी आवाज़ रिकॉर्ड हो रही है, आप मैंने गलत बोला है जेल भेजो, वरना मैं ये खबर भी बना दूंगा। फिर एक आरएसएस के माध्यम से एक नेता के जरिए कहलवाया गया, अरे ये Rashid zaheer, अरे छोड़ो, आप ना काम करो ना, मैं अपना काम कर रहा हूं। US joining the war, Biden orders to shoot down missiles from Iran. Biden ने ऑर्डर किया कि शूट डाउन कर दो मिसाइल जो ईरान से आते हैं। यही काम कर सकता था बाइडन। स्वाम बैलिस्टिक मिसाइल, देखिए मैं अपने एडिटर से कहूंगा कि ये शॉट तो आपको हर हालत में दिखा दे, इसके अंदर जो सैकड़ों मिसाइल आकर के तबाही मचा रहे हैं ये आपको सुकून पहुंचा देगा। ठीक है जनाब।
अब ये खबरें वही आ रही हैं तमाम जो आपको मैं बताया जा रहा हूँ। ज़्यादा खबरें मेरे पास नहीं हैं, मतलब बहुत खबरें हैं लेकिन मेरे पास समय की कमी है। जो इंपॉर्टेंट खबरें आज की थी वो मैं बता रहा हूँ। स्टेटमेंट आया ईरान की जो रिवोल्यूशन गार्ड्स हैं कि अगर इसराइल ने रिस्पॉन्ड किया, we will hit them thousand times harder, हम अब की बार जो इस हमला करेंगे एक हजार गुना ज्यादा होगा। याद रखिएगा, ईरान के IRGC, Iran revolutionary guard, in the name of the God Almighty, as response to killing the Ismail Haniyeh, Sayyid Hassan Nasrallah, Abbas, we targeted the heart of the Zionist, Zionist occupied entity. उसने कहा हमने उन तीनों का बदला लिया है। Israel is getting hammered, dozen of the impact Tel Aviv. ये तमाम वही खबरें आ रही हैं दोस्तों। ये खबरें तो मुझे कल देने में मजा आता, लेकिन चलिए आप लोग देख चुके हैं दूसरे जराए से, बहुत अच्छी बात है। मुझे सिर्फ ये बताना कि आज रात को हमला करने जा रहा है, जैसा कि उसने बताया, अमेरिका ने उसे खुली छूट दे दी है। और जॉर्डन का मुनाफिकाना रूप आप देख चुके हैं। At least three killed in three critical condition, several others wounded. ये भी खून वगैरह पड़ा हुआ है। खैर हम इस बात को वो करते नहीं, लेकिन इसराइल की आर्मी ने जो खून बहाया है, Iran will only use ballistic missile this time, वो सिर्फ बैलिस्टिक मिसाइल उसने इस्तेमाल किए हैं। सोर्सों ने बताया कि और क्लेम किया है कि April attack, Iran is expected to attack Israel only with ballistic missile that reach Israel within 12 minutes, 12 minute में पहुंच जाएंगे। Drone cruise missiles that allow much longer, ये बड़ी लंबी बात है, टेक्निकल बातें हैं, ये खबर देख सकते हैं। Shooting spree in Jaffa Tel Aviv, यहां पर हमला हुआ है। और Netanyahu is in the air, just like in April when Iran launched missile on Israel, Israeli government join wing plane is now airborne. Israel ये भागता फिर रहा है नेतन्याहू, कभी आसमान में है कभी बंकर में है। Netanyahu and Putin are now speaking together on the phone after Netanyahu asked to speak. Netanyahu Putin से बात कर रहा है, लेकिन ताजा खबर मेरे पास ये है कि नेतन पुतिन ने इसका फोन लेने से इनकार कर दिया है। अपने बाप को पुकारना बाइडन को, पुतिन को क्यों पुकार रहा है? आईडीएफ के स्पोक्स पर्सन ने बताया कि Iran strike may be very extensive, we order every day to abide the instruction of the home front command, we simply will not be able. छोड़ दीजिए इस बात को, लंबी बात है। ऑयल प्राइस, ऑयल प्राइस बहुत तेजी से एक ही हमले में दुनिया की अर्थव्यवस्था खत्म हो जाएगी। मैं आपको एक थोड़ा सा वो बताना चाहता था, मैंने परसों निकाला भी था, लेकिन चलिए खैर। अब नेतन्याहू का बयान आया गया आ गया कि Iran is preparing for an attack on Israel, Israeli prime minister is an unusual message two moments ago, citizen of Israel, we are in the midst the campaign against Iran axis of evil. मतलब वो कह रहा है कि ईरान का जो राक्षसी प्रहार है उसको हम देख रहे हैं। What I asked you to is two thing, दो बातें बता रहा है अपने लोगों को। वन, पहली, strictly obey the directive the front line command, हमारे जो इंस्ट्रक्शन है उसको आप कबूल करें पूरी तरह से। और दूसरे उसने कहा कि स्टैंड टुगेदर, हमारे साथ खड़े हो जाइए। We will stand firm together in the testing days ahead, together we will stand together.
ये अपने लोगों से कह रहा है मेरे साथ खड़े हो जाइए, वो लोग सड़कों पर खड़े हैं और इसके खिलाफ नारेबाजी कर रहे हैं। खबरें दोस्तों बहुत हैं, फिलहाल तो अंतर्राष्ट्रीय और तमाम खबरें यही मैं आपके सामने दे रहा हूँ। नेक्स्ट टाइम कुछ खबरें इकट्ठे करके शाम को दोबारा हाजिर होता हूँ इंशाअल्लाह। जय हिंद।